केंदरी विद्याले डेली रिजन के अंदर क्लास सेवन्थ के अंदर कम्प्यूटर स्लेबस जो है उसके अंदर एक सौफ्ट्वेर है GIMP इस सौफ्ट्वेर को अपने डेक्स्टॉप, लेप्टॉप, कम्प्यूटर्स पर आपको कैसे इंस्टॉल करना है और इसके अंदर पूरा इंस्टॉलेशन और डाउनलोडिंग प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा तो इस प्रोसेस को आप फोलो करके अपने घर पे भी डेक्स्टॉप या लेप्टॉप यादि कम्प्यूटर है तो उस पर आप इंस्टॉली को कर लीजिएगा तो इस सौफ्टॉयर को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले सौफ्टॉयर को हमें इनकी website से डाउनलोड करना पड़ेगा तो इस के लिए हमें Google पर चलना पड़ेगा Google पर यहाँ पर आपको लिखना होगा GIMP Download आपको यह लिखना होगा तो इसमें आपको यह सर्च करके इसकी जो पहली वेबसाइट यहाँ पर आएगी www.gimp.org Downloads आपको इस लिंक पर यहाँ पर क्लिक करना है तो जैसे आप इस लिंक पर यहाँ क्लिक करेंगे तो इसकी ओफिशल वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी इसकी ओफिशल वेबसाइट को मैं नीचे description दे डाल दूँगा आप वहाँ से भी इसको डिरेक्ट क्लिक करके भी इस वेबसाइट को ओपन कर सकेंगे यहाँ पर यह स्टेप ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर जाना है डाउनलोड जी आई एमपी जो भी इसका वर्जन लिखा है और नीचे लिखा है डिरेक्टली आपको इस बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है तो क्लिक होने के बाद यहां पर यह वेबसाइट के अंदर सिधा डिरेक्टली यह सॉफ्ट्वेर इंस्टॉल करने डाउनलोड होने का एक प्रोसेस आपके सामने आ जाएगा तो यहां पर मैं स्टार्ट डाउनलोड करता हूँ यह 245MB के फाइल है एक तो यह मेरे अब कम्प्यूटर के अंदर यह फाइल डाउनलोड हो रही है इसके हेल्प से यह सॉफ्ट्वेर GIMP को हम डाउनलोड करके फिर इसको इंस्टॉल करेंगे ताकि इस पे हम काम कर सकें इसके अंदर आप देखेंगे तो यह डाउनलोडिंग मेरा हो रहा है अभी तक जब तक ये पूरा process download नहीं हो जाता है ये software download नहीं हो जाता आपको इसको wait करना है बीच में इसको cancel भी नहीं करना मेरे computer के अंदर internet download manager नाम का एक software installed है तो ये इसके through हो रहा है अगर आपके computer पर ये नहीं download होगा तो ये आपके google chrome पर यहाँ नीचे download यहाँ पर ये होगा तो मेरे software इसके अंदर डेर्ड इंस्टॉल है तो इस वाले software के अंदर ये file download हो रही है आपके में नहीं होगा तो ये नीचे यहाँ पर होगा तो ये download हो चुका है तो मेरे software ये download हो चुका है तो यह software open हो जाएगा तो इस software को मैं open कर रहा हूँ तो इस software को install करने के लिए अब यह download तो हो गया अब यह install के process अब मेरे सामने आएगा तो यहाँ पर आप देखेंगे install for all user recommended आपको यही करना है सबी users के लिए आपको इसको install करना है इसके बाद आपके पास एक एक step by step यहाँ पर open हो जाएगा open होने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इसके background में मैं एक minute जो है इसको clear कर देता हूँ ताकि आपको यह पूरा process दिखाई दे तो यह है यह setup wizard यह software download हो चुका है मेरा आप मैं उसके click करा software पर open करा तो यह पूछेगा language तो यहाँ से by default English language ही करनी है और ok पर आप click कर देंगे ok पर click होने के बाद आपको नीचे install button यहाँ पर show हो रहा है आपको इस install button पर click करना है तो यह installation process start हो चुका है file कुछ GIMP की software की file मेरे computer के अंदर install होना start हो गई है तो यह पूरा process यह पूरा हमें wait करना है जब तक यह पूरा यहाँ से मेरे computer के अंदर download नहीं हो जाता इसके अंदर हमें पूरा wait करना है जब तक यह download नहीं हो जाता आपको यहाँ पर wait करना है जब तक यह पूरा आपके computer पर install नहीं हो जाता यह install हो रहा है आपके computer पर laptop पर जो भी आपके पास है इसको कैसे download करना मैंने आपको बताया download होने के बाद आपको user वहाँ पर select for all user पर वहां पर क्लिक करना है और उसके बाद install बटन पर यहां पर लिखा भी हुआ है, remember GIMP is a free software, यह free में available है, इसका कोई trial version नहीं है, यह पूरा complete free में available है, नेट से जो हमने अब इसको download करके अब यह इसको install कर रहे हैं, बीच में आप से कोई भी paid software नहीं है, पैसा नहीं मांगेगा यह, तो इसको आप easily अपने computer पर install, download करके install कर सकते हैं, इसके समय समय पर updates भी आते हैं, तो वो भी आप इसके अंदर update भी software के ले सकते हैं, जब तक यह install हो रहा है, आपको पूरे installation प्रोसेस के अंदर कहीं पर भी click नहीं करना, यदि यह आप से गलती से cross हो जाता है, या cancel हो जाता है, तो यह पूरा rollback हो जाता है, तो आपको फिर से इसको install करना पड़ेगा, तो बहतर है कि आप यहां कहीं पर भी click नहीं करेंगे, यह step पर आने के बाद थोड़ा slow हो गया है, हो सकता है, आपके computer पर भी यह slow हो, यहां पर कुछ heavy file होगी यहां पर जो आपके computer पर जो है install हो रही है, तो आपको wait करना है जब तक यह पूरा process, installation process complete ना हो जाए, यह class 7th के अंदर है, के अंदर देली डेली रीजन के computer के अंदर, GIMP software एक है, यह एक free software अविलेबल है website पर, जिसके अंदर हम image editing करना सीखेंगे, इसके अंदर हम computer के अंदर image editing के वैसे तो कई सारे software हम अलग से डाल सकते हैं, यह लिवस के अंदर है, आपको इसे को install करना है, और इसके उपर image editing का concept हम सीखेंगे, कैसे image के अंदर, image को हम किस किस तरह से edit कर सकते हैं, अब यह थोड़ा fast हो गया है, install होना आप देखेंगे green जो है, इसने speed पकड़ ली है, अब यह जल्दी जल्दी green 400% होने वाला है, इस installation process में मैंने इस वीडियो को कहीं पर भी skip, मतलब आगे बढ़ाये भी नहीं है, skip भी नहीं करा है, पूरी वीडियो जो installation process है, मैंने उसको starting से लेकर 0% से लेकर 100% तक आपको यहां दिखा रहा हूं, आपको भी बिल्कुल वेट करना है, कहीं पर भी रुख जाने पर आपको इसको काटना नहीं है, वहाँ पर वेट करना है, कहीं आपको लगे यहीं मेरे computer पर install नहीं हो रहा, तो लास्ट में आपके पास completing the GIMP setup विजाट आ जाएगा, जिसके अंदर लिखा है, successfully आपके computer पर यह install हो चुका है, तो आपको करना है finish, यदि अभी भी कोई सी बच्चे को जिसको भी यह software install करने पर यदि दिक्कत कोई आए, तो आप नीचे comment section पर जाके अपना reason दे सकते ह वहाँ पर आप क्यों नहीं इसको कर पा रहे हैं, तो इसको मैं finish पर click करता हूँ, finish पर click होने के बाद, अब मैं आपने start के अंदर जाके यहाँ पर लिखूँगा GIMP, तो GIMP मेरे computer पर install हो चुका है, यह यहाँ पर search हो के आ रहा है, मैंने नीचे लिखा है search box पर, तो इसके मैं जैसे click करूँगा तो यह software ready to use, यहाँ पर open हो जाएगा, तो आपको थोड़ा wait करना है, इस software के लिए, यह depend कर सकता है, आपके computer की RAM की speed पर, देखेगा आप यहाँ पर यह आ गया है, यह कुछ starting में loading लेता है software, और उसके बाद यह पूरा open होता है, तो आपको first time जब यह open होगा, तो कुछ, इसको जो है, display होने पर time लग सकता है, तो आपको यहाँ पर wait करना है, software load हो रहा है, load होने के बाद यह पूरा फिर आपके साथ screen पर display होगा, इस software के help से हम image editing करना सीखेंगे, GIMP के full form नीचे लिखी होई है, GNU image manipulation program, और यह 2.0 इसका version है, यदि इसके बाद कोई latest version आता है, तो वो update आप software को कर लीजेगा, तो मैं इसको maximize करता हूँ, तो इस प्रकार का यह software open होगा, hope आपको यह installation और downloading process समझ में आया हो, इसके अंदर काम कैसे करना है, वो सब चीजे अगली वीडियो में हम देखेंगे, और आप जो है इसको अपने computer पर या laptop जो भी आपके पास है, इस software को install करना है, download करना है, उसके बाद, यदि आप फिर भ झार करिंगे other के बाद, समय यह दयुका यह एए तैया है, झालो को यह वीऊदोन है Monte बाद, प्रयवालован में हो यह क因 दो समय है, वीशोब,' यह आप जो काम कैसे में हम धो समय है, गाद, वीजे जो एभियो, च्कुले समय हो गिजा है, फ्गिशों है को जए हैं झालो कि फ